क्या आपको पता है फुटबोल जादा तर ब्लेक एंड वाइट कलर की ही क्यों होती है तो मैं आपको बता दूं कि शायद ही आपको पता हो कि पहले फुटबोल एक ही कलर की हुआ करती थी यानि वाइट कलर की जिसकी वज़े से ब्लेक एंड वाइट टीवी में फुटबोल क अच्छे से दिखाई ही नहीं देती थी लेकिन जब 1970 में मेक्सिको में फुटबोल वर्ल्ड कप लाइव होने वाला था तब ज्यादातर लोगों के पास ब्लेक एंड वाइट टीवी ही हुआ करती थी तो लाइव मेच को देखने में परिशानी ना हो इसलिए उसके बाद से एडिडास ने ब्लेक एंड वाइट कलर की फुटबोल को बनाना चालू कर दिया और ये फुटबोल प्लेयर्स यानि खिलारियों को और रेफरी को भी बहुत ज़्यादा पसंद आई और टीवी में मेच देखने वालों को भी आसानी होने लगी